Capital smart city overseas east sector D में इस वक्त डेवलपमेंट की सूरत हाल क्या है as the first week of February 2024। इसके अलावा Sector A, B और C, overseas east, overseas prime 1, उन वीडियोस को अगर आप चेकआउट करना चाहते हैं तो उनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। जो इसी सीरीज़ में साइट की अपडेटेड डेवलपमेंट प्लस जो गूगल अर्थ लोकेशन की मदद से कि कितना एरिया डेवलप्ड है, कितना एरिया नॉन डेवलप है, या उनके चारों साइड्स पे कौन से एरियाज़ बनते हैं, वो मैंने तमाम डिटेल के साथ उन वीडियोज़ को पब्लिक कर दिया है। उनके लिंक आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। अगर हम बात करें Sector D की ओवरऑल डेवलपमेंट के हवाले से, तो Sector D का 90% एरिया ऐसा है जो बिल्कुल मुकम्मल क्लियर है, लेकिन 10% एरिया ऐसा है, 10 से 15% कर लें, 85% एरिया क्लियर है, तकरीबन 10 से 15% एरिया ऐसा है जो अभी तक लिटिगेशन में है। ये एरिया पार्क रोड आगे जाके जहाँ पे हिल रोड से अटैच करता है वो एरिया भी लिटिगेशन में है, लेकिन हिल रोड पूरा जो है उसमें तकरीबन मेजोरिटी एरिया से बनता है जो sector E, sector D, sector G और Sector H को डिवाइड करता है, वो एरिया ऐसा बनता है जो अभी तक लिटिगेशन में है, जिसकी लैंड अभी तक क्लियर नहीं हुई और वहाँ पर डेवलपमेंट का आगाज़ भी नहीं किया गया। इन जनरल अगर बात करें Sector D में, तो Sector D में बाकी जो एरिया बनता है उस पर कंपनी की तरफ से मोस्टली एरिया ऐसा है कि जहाँ पर विलास बना के बेचे जा रहे हैं। कुछ विलास ट्रिवलीज की तरफ से यहाँ पे और कुछ यहाँ पे मेन रोड के ऊपर जो कंस्ट्रक्शन आपको नज़र आ रही है ये capital smart city की तरफ से इटसेल्फ की जा रही है, जिसका सबसे बड़ा प्रोजेक्ट जो है वो 22 कनाल की बिल्डिंग है जिसका नाम है हार्मनी रेजिडेंस अपार्टमेंट्स। ये 22 कनाल की बिल्डिंग जो है अभी इसके तकरीबन 10 फ्लोर्स मुकम्मल हो चुके हैं और 2 फ्लोर्स ऊपर बाकी हैं और ट्रिपल बेसमेंट के साथ है। तकरीबन कह लें 15 या 16 फ्लोर की या 17 फ्लोर्स की बिल्डिंग बनती है टोटल। ये इतना बड़ा प्रोजेक्ट, ये बहुत बिलियंस का प्रोजेक्ट है कि ये मतलब वो नहीं है कि चंद लाख या चंद करोड़ का प्रोजेक्ट नहीं है, अरबों का प्रोजेक्ट है। और ये कंपनी की तरफ से एक भी फ्लैट या एक भी यूनिट यहाँ पे अभी तक सेल में नहीं लाया गया। It means कि इन the long run ये वाले जो अपार्टमेंट्स होंगे इनको यहाँ अपार्टमेंट होंगे, यहाँ पे यहाँ पे 5 स्टार होटल बनेगा। जिस तरह के रिसेंटली आपको Sector C के अंदर जो 10 कनाल की बिल्डिंग है उसके जो ऊपर वाले फ्लोर्स हैं उनको एक होटल को दे दिया गया है। अब वो आने वाले दिनों में वीडियो बना दूंगा कि वो कौन से होटल के पास गए हैं और वहाँ पे किस तरह के डिज़ाइन के साथ वहाँ पे होटल बनाया जा रहा है वहाँ पे साइड पे। यानी कि इसी तरह से अगर वहाँ पे होटल को बना दिया दे दिया गया है तो शायद यहाँ भी फ्यूचर में लॉन्ग रन में जाके ये एरिया होटल को दे दिया जाए या इसको स्मार्ट सिटी इटसेल्फ किसी होटल की चेन बना के इसको रन करे, लेकिन वो लॉन्ग रन की बात है। राइट now सिर्फ स्ट्रक्चर की बात करते हैं, डेवलपमेंट की बात करते हैं, डेवलपमेंट कितनी हो चुकी है। हम बात करें जो पहले विलास यहाँ पे लॉन्च किए गए थे 5 मरला के, वो विलास का तकरीबन 90% एरिया 90% ऐसे विलास हैं जिनके ग्रे स्ट्रक्चर रेडी हो चुके हैं और बाकी जो 10% ऐसे एरिया है जो मेन रोड के ऊपर विलास बन रहे हैं जिसमें 10 मरला के भी हैं, जिसकी मेन बैक 5 मरला भी हैं। ये वाले जो विलास आपको नज़र आ रहे हैं राइट now on जो स्क्रीन, ये वाला विलास जो है अभी इनका रिसेंटली तकरीबन 2-3 माह पहले काम शुरू किया गया है और ये विलास अभी शेप में आना शुरू होंगे। इनका भी एक कुछ विलास ऐसे हैं जिनके पहले फ्लोर का लेंटर डल गया है और बाकी फ्लोर्स पे काम हो रहा है, लेकिन मोस्टली विलास ऐसे हैं जिनका अभी तक पहले फ्लोर का लेंटर भी नहीं डला। तो ये विलास जो होंगे लॉन्ग रन में आइडिया होगा क्या ये ट्रिवलीज के विलास हैं या कैपिटल स्मार्ट के इटसेल्फ विलास हैं, बट उसमें बाद में बात करेंगे। जो मेन इस ब्लॉक का क्रक्स है वो ये है कि इस ब्लॉक के अंदर एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है जो या तो होटल होगा या फिर अपार्टमेंट बिल्डिंग होगी। अगर अपार्टमेंट बिल्डिंग हुई तो मेरा ख्याल है कि it is one of the luxurious apartment building in Rawalpindi Islamabad domain. उसकी वजह ये है कि इसके अगर आप इंटीरियर डिज़ाइन की पिक्चर्स देखते हैं, अभी वो पिक्चर्स पब्लिक तो नहीं हुई डेफिनेटली, लेकिन मैंने वो पिक्चर्स ऑलरेडी जो साइट के मेंबर्स हैं जिन जो ये प्रोजेक्ट कर रहे हैं उनके पास देखी हैं। इतना शानदार डिज़ाइन आपने कभी भी नहीं देखा होगा जिस तरह के इसको डिज़ाइन किया गया है कि हर एक अपार्टमेंट ऐसा कॉर्नर यूनिट है। पहली बात कि बिल्डिंग जो है फोर साइड से ओपन है। सेकंड कि बिल्डिंग के सेंटर में भी आपको एक बहुत बड़ा कोर्ट यार्ड मिलता है, जो मैंने प्रीवियस एक वीडियो पोस्ट की थी उसमें मैंने दिखाया भी था। तो ये जब four side surrounding building open हो, सेंटर में कोर्ट यार्ड हो, तो वो तकरीबन 360 डिग्री ओपन वीडियो बन जाती, ओपन बिल्डिंग बन जाती है। इसी तरह ये जब बिल्डिंग मुकम्मल होगी तो मेरा ख्याल है ये बड़ी state of the art building होगी। अगर ये अपार्टमेंट के तौर पे लाए गए तो डेफिनेटली सबसे लग्जरियस अपार्टमेंट होंगे और हर बंदा पहले आओ पहले पाओ की बेस पे, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व की बेस पे यहाँ पे अपार्टमेंट प्रोक्योर कर पाएगा। अदरवाइज़ अगर एक अपार्ट वो होटल बन गया तो डेफिनेटली वो बहुत ही शानदार तरीके का होटल होगा। स्मार्ट सिटी सेल्फ रन करें या कोई और चेन रन करें, एंड ऑफ the day कि यहाँ पे होटल फिर दो हो जाएंगे। पहले एक फाइव स्टार होटल को ऑलरेडी capital smart की बिल्डिंग बना बनाया प्रोजेक्ट जो है, जो लेक व्यू कमर्शियल्स हैं जो Sector C Overseas East में है, उसके ऊपर वाले तकरीबन आठ फ्लोर्स हैं जो दे चुकी है। अब देखते हैं इसमें क्या होता है। इसके अलावा Sector D की हम बात करें, सेंटर में लीनियर पार्क के दरमियान जहाँ पे Sector D और Sector C आपस में डिवाइड होते हैं, <clears throat> उस जगह पे आपको एक डिस्प्ले ऑफिस भी मिलता है जो इस वक्त आपको फिजिकली लेफ्ट साइड पर स्क्रीन में नज़र भी आ रहा है। विलास की बात करें तो इन विलास के पोजीशन की बात करें तो मेंबर्स अक्सर कमेंट करते हैं, मैंने वीडियो बनाई थी लास्ट वाली, तो मेंबर्स ने कहा था कि हमारे पैसे जो विलास के पैसे हैं उनको यूज़ करके यहाँ पे बिल्डिंग बनाई गई है। तो विला जो एक था पाँच मरले का चौरासी लाख पचास हज़ार रुपये का था और मेंबर्स की को जो पोजेशन की वेटिंग थी that was September 2023 I guess. लेकिन अभी तक सिर्फ दस मरला और कनाल के विलास के अलावा पाँच मरला के विलास को पोजेशन हैंड ओवर नहीं हुआ इन ओवरसीज़ ईस्ट। तो एक्सपेक्ट करते हैं कि ये वाला इनिशिएटिव जो सोसाइटी जल्दी लेगी और जल्दी ही मेंबर्स को उनके विलास की हैंडिंग ओवर देगी। इस वक्त अपनी स्क्रीन पे capital smart city का मास्टर प्लान देखते हैं। मास्टर प्लान में जो आज की वीडियो है जिस ब्लॉक के हवाले से वो ये वाला सेक्टर बनता है ओवरसीज़ ईस्ट का, जिसका नाम है overseas east sector D Trivelis villas home. अब ये हम ट्रिवलिस विलास होम की बात करें तो ये पूरा का पूरा ब्लॉक जो था वो रिजर्व था, इसको सोसाइटी की तरफ से हैंड ओवर किया गया था एक यूके बेस्ड कंपनी को, जिन्होंने यहाँ पे विलास की कंस्ट्रक्शन स्टार्ट की थी। बट लेटर स्टेज पे भी मोस्टली विलास जो बन रहे हैं वो capital smart city की इंतजामिया खुद बना रही है और यहाँ पे भी जो बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन हो रही है ये ट्वेंटी टू कनाल की बिल्डिंग, ये भी मैनेजमेंट इटसेल्फ खुद कर रही है। और जो डिस्प्ले ऑफिस आपको नज़र आता है वो ये लीनियर पार्क के दरमियान यहाँ पर बनाया गया है। और ये डिस्प्ले ऑफिस के साथ मैं आपको ज़रा मैं आपको लाइट कर दूँ ताकि आपको पहले मैं आपको चारों साइड एक्सप्लेन कर दूँ, तो उसके बाद हम मैप पे बात कर लेते हैं। अगर हम इसकी चार साइड्स की बात करें ब्लॉक की, Sector D की, तो चार साइड्स पे सबसे पहले आपकी नॉर्थ साइड आती है। नॉर्थ साइड पे आपको Sector D के अलावा Sector E मिलता है और इसके Sector E में भी पाँच मरला के सारी कैटेगरीज के प्लॉट हैं, इसके अलावा किसी दूसरी कैटेगरी के प्लॉट नहीं है रेजिडेंशियल प्लॉट। अगर हम बात करें सेक्टर इसकी ईस्ट साइड पे, ईस्ट साइड पे इसके लामायर बनता है, लामायर डिस्ट्रिक्ट, और इसके अलावा यहाँ पे एक क्रिकेट स्टेडियम भी बन रहा है capital smart city sector D के बिल्कुल ऑपोजिट साइड पे, हारमनी रेजिडेंस के बिल्कुल ऑपोजिट साइड पे। आप देखें तकरीबन अब टू ओ क्लॉक पे देखें तो ये वाली कंस्ट्रक्शन हो रही है। अभी ये इस पर मैं लास्ट साइड पे गया था उस दिन कुछ हमारे क्लाइंट से, तो अब वहाँ पे साइड में देखा था यहाँ पे स्टेडियम की लाइट्स भी इंस्टॉल हो रही हैं, तो ये वाला स्टेडियम भी बहुत जल्दी ऑपरेशनल हो जाएगा फॉर फर्स्ट क्लास मैचेस। अगर हम बात करें इसकी ईस्ट के अलावा वेस्ट साइड पे, तो वेस्ट साइड पे आपको Sector D पे ये वाली साइड देखें तो इसके Sector H मिलता है। Sector H में अभी पाँच मरला कटिंग्स हैं, लेकिन कुछ प्लॉट्स यहाँ पे आगे जाके सात मरला के विलास के भी हैं, लेकिन मोस्टली पाँच और सात मरला एक सौ पच्चीस गज़ और एक सौ पचहत्तर गज़ के प्लॉट बनते हैं Sector H में। अगर हम बात करें साउथ साइड पे, तो साउथ साइड पे से Sector C बनता है जिसमें दस मरला के प्लॉट्स हैं टू हंड्रेड फिफ्टी स्क्वायर यार्ड्स के। अब इन प्लॉट्स पे देखा जाए तो ये भी सोसाइटी की तरफ से रिसेंटली पचहत्तर लाख रुपए का दस मरले का प्लॉट है with twenty percent down payment, पंद्रह लाख डाउन पेमेंट से ये आप ब्राउन बॉक्सेस में जो प्लॉट हैं बुक कर सकते हैं और इसका फ़ौरन पोजेशन भी ले सकते हैं। ये पोजेशनेबल प्लॉट हैं और थर्टी परसेंट पे आपको नंबर भी एलोकेट हो जाता है। अब आते हैं Sector D की ओवरऑल डेवलपमेंट पे। ये तो चार साइड्स होगी, चार साइड्स के बाद आते हैं। अब पहले देखते हैं कि कितना परसेंट एरिया इसका लिटिगेटेड है और कितना परसेंट एरिया इसका क्लियर्ड है। हम बात करें पहले स्ट्रीट वाइज जाएँ, इसमें मैप इतना क्लियर नहीं है लेकिन फिर भी कुछ बेसिक्स विजिबिलिटी है। स्ट्रीट वन मुकम्मल डेवलप्ड है, मुकम्मल पोजेशनेबल है, मुकम्मल रेडी है। मैं लैंड की बात कर रहा हूँ, ऊपर जो स्ट्रक्चर बन रहे हैं that is subject to separate discussion, उसमें हम बाद में बात करेंगे किसी और वीडियो में। अब लेन लेन थ्री की बात करें, डेवलप्ड है, लेन फोर डेवलप्ड है, लेन फाइव मुकम्मल डेवलप्ड है, स्ट्रीट थ्री मुकम्मल डेवलप है, स्ट्रीट टू मुकम्मल डेवलप्ड है। ये मैंने जिस स्ट्रीट का जिक्र किया आपको फिजिकली ये देख सकते हैं कि सारी स्ट्रीट्स ऐसी हैं जहाँ पे डेवलप्ड हैं और इनफैक्ट यहाँ पे कंस्ट्रक्शन भी हो चुकी है कुछ कंपनी की तरफ से और कुछ ट्रिवलेज की तरफ से। अगर हम बात करें आगे स्ट्रीट्स पे जाते हैं, स्ट्रीट फाइव सिक्स और लेन इसकी बनती है फोर। ये जो एरिया बनता है ये भी सारा क्लियर्ड है, सारा पोजेशनेबल है, इसमें ऐसा कोई लिटिगेशन का पार्ट शामिल नहीं है। अगर हम जाते हैं आगे इस स्ट्रीट पे जो लास्ट स्ट्रीट बनती है इसकी स्ट्रीट नंबर नाइन, इस स्ट्रीट पर लिटिगेशन है और स्ट्रीट नंबर सिक्स पर लिटिगेशन है। इसके अलावा बाकी लिटिगेशन से सारा एरिया मुकम्मल क्लियर्ड है। अब मैं लिटिगेशन का पार्ट आपको बताता हूँ कि ये जो ये आर वन रोड है और जो पार्ट बेसिकली ये हिल रोड है फिफ्टी फीट रोड की, हिल रोड का पार्ट और अपोजिट साइड पे Sector G ई बनता है, ई फॉर एको, और इस तरफ सेक्टर Sector D बनता है, डी फॉर डेल्टा। इन दोनों के दरमियान जो डिवाइडर रोड है बेसिकली ये इस पे अभी तक सोसाइटी के पास लिटिगेशन है, इस पे यहाँ पे काम नहीं हो सका। जब यहाँ पे डेवलपमेंट होगी तो ये एरिया मुकम्मल हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा। ये एक स्ट्रीट का भी हाफ पार्ट है बेसिकली। अगर आप देखें तो इस स्ट्रीट के सामने यानी कि जो फेसिंग है स्ट्रीट नंबर नाइन पे ये सारा एरिया क्लियर्ड है। अगर आप नीचे देखते हैं तो आपको प्रॉपर स्ट्रीट का ये स्ट्रक्चर नज़र आता है। इसकी जो बैक साइड है इस स्ट्रीट की, वो वाला एरिया जो लिटिगेशन में है, यानी कि अगर आप यूँ देख लें तो ये बैक वाला एरिया लिटिगेशन में बनता है, फ्रंट साइड मुकम्मल क्लियर्ड है। तो ये Sector E की तो पहले स्ट्रीट मुकम्मल लिटिगेशन में है ना, वो तो मतलब ये सिर्फ थोड़ा सा पार्ट है जो मुकम्मल है, बाकी आगे सारी लिटिगेशन में है। और आगे ये फिर क्रॉस में जाता है Sector G की तरफ, जहाँ पे लिटिगेशन काफ़ी ज़्यादा है और मोस्टली पार्ट अभी तक लिटिगेशन में ही है। ऑलमोस्ट सेवेंटी या एटी परसेंट पार्ट है जो लिटिगेशन में है। कब क्लियर होगा इस पर हम कोई कमेंट नहीं करते, लेकिन उसमें टाइम है। Sector F की मैं बाद में वीडियो बना दूंगा, बहुत सारे मेंबर्स मुझसे उस दिन भी पूछ रहे थे इस सेक्टर के हवाले से, इसकी मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा, इसके बहुत ज़्यादा मुझे मेंबर्स ने कहा है। इसमें कुछ कन्वर्जन भी हुई हैं, कुछ चेंजिंग भी आई हैं, वो भी मैं एक्सप्लेन कर दूंगा उस वीडियो में। अब आते हैं इन Sector D पे। Sector D में अगर स्ट्रक्चर्स की बात करें तो नंबर वन स्ट्रक्चर आपको हार्मनी रेजिडेंस बिल्डिंग, इसकी बैक साइड पे ये चार कनाल की बिल्डिंग, इसके साथ साथ देखें यहाँ पे विलास बहुत ज़्यादा बने हुए हैं। फिर ये एफ वन एच यानी कि ये हॉस्पिटल का प्लॉट है, S P five sewerage plant है, और इसके साथ साथ यहाँ पे डिस्प्ले ऑफिस ऑलरेडी साइट पे Sector D में इस बिल्डिंग में। अब अगर देखें तो गूगल अर्थ पे अपडेटेड तो नहीं है, ये फेब ट्वेंटी ट्वेंटी की इमेजेस हैं, लेकिन लास्ट अपडेट अपडेट जो है गूगल अर्थ वो है जून ट्वेंटी थ्री में, उससे पहले दिसंबर ट्वेंटी टू। तो जून ट्वेंटी थ्री में ये एरिया जो था यहाँ पे ऐसे कंस्ट्रक्शन का आगाज़ नहीं हुआ था। ये जो डिस्प्ले ऑफिस आपको नज़र आ रहा है सिर्फ थोड़ी सी डिगिंग हुई थी, लेकिन अभी ये स्ट्रक्चर जो आपने वीडियो में देख लिया पूरा कि ये जो स्ट्रक्चर है बिल्कुल मुकम्मल है। I think ये दो तीन कनाल या चार कनाल की बिल्डिंग होगी डिस्प्ले ऑफिस की। यहाँ पे सोसाइटी के मॉडल्स इस तरह की चीज़ें रखी जाएंगी और इसके साथ ही बिल्कुल आगे एक मरकज़ भी आता है, उस पर हम बाद में बात करेंगे। Sector D तक रिस्ट्रिक्ट करते हैं अपने आप को। Sector D में अब आते हैं जी, एक जो थोड़ा सा और पार्ट है लिटिगेशन में उसका जिक्र भी कर दूं, लेकिन वो Sector D का बेसिकली पार्ट नहीं है, लेकिन Sector D से एडजस्टेंट है तो उसका जिक्र कर देता हूँ। लेकिन Sector D के किसी मेंबर के वहाँ पे स्टेक्स नहीं है। ये लीनियर पार्क का जो प्लॉट है ये थोड़ा सा पार्ट है लिटिगेशन में, लेकिन मेरा ख्याल है if I am not wrong ये वाला पार्ट भी लिटिगेशन से क्लियर हो गया। अभी आने वाले दिनों में अपडेट होगी इमेजेस तो क्लियर हो जाएगा। Sector D का इस साइड से नहीं है, आपने वीडियो में देखा है गूगल अर्थ पे तो शायद कहा हो कि ये वाला लिटिगेशन है रिजवान ने मिस कर दिया। ये एक्चुअली मिस नहीं किया, ये एक्चुअली क्लियर हो चुका है, सिर्फ ये पार्ट है लिटिगेशन में। तो इंशाल्लाह मैं जब मजीद अपडेटेड इमेजेस आएंगी तो मैं आपको उस हवाले से भी दोबारा अपडेट कर दूंगा। तो ये थी Sector D की ओवरऑल वीडियो कि Sector D में इस वक्त डेवलपमेंट की सूरत हाल क्या है। इसी सीरीज़ में आगे जाके sector E F G H I onwards फिर हम रिवर्स आएंगे और Sector K तक पूरी वीडियो बनाएंगे और उस तरफ से सेक्टर ओवरसीज़ प्राइम वन के सारी वीडियो को अल्टरनेटिव डेज पे मुकम्मल करने के बाद मैं ट्राई करूँगा अगले हफ्ते दस दिन के अंदर ये सारा मुकम्मल हो जाए। फिर हम जिसके लिए ज़्यादा मुझे कॉल और मैसेज आती हैं वो Sector D नहीं है, वो ओवरसीज़ ईस्ट नहीं है, ओवरसीज़ प्राइम वन नहीं है। पहले बहुत ज़्यादा कॉल्स आती थी इसलिए मैंने इसको पहले स्टार्ट किया। अभी मेरे पास एग्जीक्यूटिव की और ओवरसीज़ सेंट्रल की बहुत ज़्यादा कॉल्स आती हैं, तो उसकी अपडेटेड वीडियो इंशाल्लाह मैं बहुत जल्दी इसकी सीरीज़ बना के पब्लिक कर दूंगा। So this was it from today. अगर आपको capital smart city Lahore smart city में बुकिंग वाले कुछ मालूमात चाहिए हो तो एक नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें W W W dot Makaan solutions dot com. अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।